हाय, तो आज हम बनाने वाले हैं summer special healthy protein rich salad recipe. आप इस रेसिपी को लंच या फिर डिनर पर ट्राई कर सकते हैं और साथ ही ये सैलड रेसिपी आपको वेट लॉस करने में भी काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो सबसे पहले मैंने सोक्ड किए हुए छोले और soyabean लिया है, जिसको मैंने रात में ही भिगो कर रख दिया था। तो अब हम एक प्रेशर कुकर में छोले और soyabean लेंगे और इसमें थोड़ा सा नमक और पानी डालकर इनको बॉयल होने के लिए रख देंगे। और आज इस सैलड में मैं किनोवा भी डालने वाली हूँ, तो अगर आप चाहें तो इसको टोटली स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने एक बोल में लिया है ये एक कप किनोवा और इसको हम पहले पानी डालकर अच्छी तरह से दो से तीन बार वॉश कर लेंगे। और वॉश करने के बाद अब हमें इसको पकाना है। तो मैंने एक बर्तन में पानी को गर्म होने के लिए रखा था और पानी अब गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें ये साफ़ किया हुआ किनोवा डाल देंगे और साथ ही हम इसमें डाल देंगे साल्ट। और बस इसको हमको बिल्कुल उसी तरह पकाना है जैसे हम राइस पकाते हैं। और जब इसमें हल्का सा पानी बस रह जाएगा तब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसको ढक कर दो से तीन मिनट के लिए और पका लेंगे। और दो से तीन मिनट बाद ये अच्छी तरह से पककर रेडी हो गया है। ये देखिए, ये एकदम अच्छी तरह से पक गया है। तो बस अब जब तक ये ठंडा होगा तब तक हम कुछ वेजीज़ कट कर लेंगे। तो सैलेड के लिए आप बिल्कुल अपनी पसंद की जो भी वेजीज़ चाहें उनको कट कर सकते हैं। आप इसमें कलरफुल बेल पेपर डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर onion, green chilli, coriander, cucumber और पनीर ये सभी लिया है और ये आपकी चॉइस पर है कि आप इसमें कौन सी वेजीज़ डालना चाहते हैं। और अब हम सैलेड के लिए पहले ड्रेसिंग रेडी कर लेते हैं। तो आप चाहें एक बड़ा बोल ले सकते हैं या फिर इस तरह का कोई ग्लास जार। तो उसमें मैंने लिया है ऑलिव ऑयल, डाल देंगे लेमन जूस, क्रस्ट गार्लिक, साथ ही मैंने इसमें डाला है mixed herb, black pepper, black salt और साथ ही थोड़ा सा मस्टर्ड सॉस। और बस इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे बॉइल्ड किए हुए छोले और साथ ही soyabean. और बस हमने साथ ही जो भी वेजीज कट की थी उनको डाल देंगे, क्विनोआ, पनीर और साथ ही मैंने इसमें ग्रीन चिली भी डाला है। आप चाहें तो इसको बिल्कुल हटा सकते हैं। और बस इस तरह से आप इसको फ्रिज में स्टोर कर कर रख सकते हैं। और जब भी आपका मन करे बस आप इसको एक बोल में ट्रांसफ़र करिए और करिए मिक्स मिक्स मिक्स। और ये रेडी हो गया है हमारा हेल्दी प्रोटीन रिच सैलेड। और आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, सच में ये सैलेड ना बहुत ही ज़्यादा यमी था। और वीडियो पसंद आई हो तो please like, subscribe and share and enjoy. Bye bye.